साला बिल्डिंग के टॉफ लोड पे रेताओ फिर भी नेटवक नहीं मिलता अब क्या सैटेलाइट के पंखे पर बेट कर कॉल मारू क्या ओ नौ यहाँ टू जी ठिक्स नहीं आता बोसरी के 3G फोर्जी निकाल के बेटे चलो जियो ने फोर्जी निकाला हम भी फोर्जी निक देखे ढलेंगे जी ओने अपनी मर वाले हम भी आपनी मर वालेंगे क्या हुआ नेट Alone में अपना टौवर साथ ले के गोमता हो गरता साब कैम है अइक एक भी नेट्वक नहीं आ रहा मेरा भी वहीं आले ले attached हेलो हेलो डार्लिंग मेरा बार बार नेटवर्क जा रहा है जी ओ का सिम दिलवा दो न अरे दो चार दिन रुख जा पतन जली का नया सिमाने वाला है उसमें क्या मिलेगा उसमें डाता के साथ अर्टा फ्री मिलेगा क्याफ ये लाल पिले भेडिया और वड़ा फोन वाले टीवी के आड में दिखाएंगे हमारा नेटवर्क हिमाले जंगल संदास में भी आता है फिर रियल लाइप में कहा गदे की गान में जाता है यहाँ शहर में ठीक से नेटवर्क नहीं आता गाओ में क्या घंटा आएगा कल क्लास में टीचर ने पुछा मुझे वो गंदा वाला मेसेज किसने बेज़ा था और मैंने यहाँ फोन की रेंज डूनने के लिए अपना हाथ उपर कर दिया फिर टीचर ने जो मेरा पिछवाडा लाल किया है भाई कस्टमर केर को कॉल लगाओ ना जब नेटवर्क ही नहीं आ रहा तो कॉल कहा से लगाओ ये नागू की चुटिया से और कॉल लग भी गया तो क्या फाइदा पहले पाच मिनिट तो भाशा सिलेक करने में निकल जाते फिर भोसड़े वाले 10 मिनिट अपने सडेले ओफर के आयर चलाएंगे फिर इनके ओप्शन चलो हो जाते रिचाज की ओफर के लिए 1 दबाए इंटरनेट की ओफर के लिए 2 दबाए खुजाने के लिए 3 दबाए खिलाने के लिए 4 दबाए आपका माथा गरम हो रहा है तो पाज दबाए और हम भी इनके ओप्शन सुनते रहते सुनते रहते कि भाई एक एक ऐसा ओप्शन है जिसमें हम कस्टमर केर से बात कर सके लेकिन नई वोलन बुद्धी कस्टमर केर किसी नई नवेली दुलन की तरह शर्माता हुआ किसी ओप्शन के ओप्शन में चुपा बेटा होता है और जब वो ओप्शन हमें मिल जाता है तो इनके सारे कस्टमर सपोर्टर भीजी मिलेंगे फिर कॉल कनेक करने के लिए फिर 15 मिनिट वेट करवाएंगे फिर फाइनली जब हमारा कोई फोन उठाता है तो जब हम अपना प्रॉबलम उसको बताने जाएंगे तो सबसे पहले वो हमारी आइडेंटिटी कन्फरम कराएगा आपका नाम क्या है? फोन नंबर क्या है? जन्मतारिक क्या है? अड्रेस क्या है? अंदर चड़ी पहनते हो क्या? कौन से नंबर की पहनते हो? अब क्या कुंडेली निकालेगा क्या? साला मैं आइटम से इतनी देर बात नहीं करता जितना कस्टमर केर से करता हो काम तो होता नहीं लेकिन हमारा बैलेंस खतम बैटरी खतम कॉल खतम जिन्दगी जंड वो खुजाने वाला मेरे साथ भी होआ था सोया शेर और कस्टमर केर को जगाओगे तो वो गांड ही मारेगा चलो सुनते ट्रम तात्या का इसके बारे में क्या खयाल है? अर क्या बताओ बिटवा यहां गांड फटी पड़ी है वो कस्टमर केर को कॉल लगाते लगाते कल वो में हमरी घर वाली को कॉल लगा रहा था तो पता नहीं कैसा ऐसा अचानक क्लिंटन भाई को फोन लगा है अब वो बोलने लगे कि तुम हमरे पे लाइन मार रहे हो अब तुम ही बताओ बिटवा हम ठेरा बाल बच्चे वाला आदमी हम का लाइन मारेगा किस पे अब यह फोन का परेशानी बताने के लिए हमने कस्टमर केर को फोन मारा तो फोन उठाय किसी लॉंडिया ने और क्या बदमास लॉंडिया थी वो क्या बताओ तेरे को सब कहीं नहीं गए है सब अपनी अपनी सिमकाड कमपणी खोल के बैटे और यह है इनकी सरदरनी डाकू यह लुटे ने पहले बिना बताय लुटते ते अब बता के लुटते जब जियो नहीं था तब यह साले 350 में सिर्फ दो जी भी थ्रीजी डाटा देते थे और जब जियो कून सा है मेरा अपना पाप पाप पतन जली अरुवथिक सिम काड तेरह वाला डाटा के साथ आता देता है मेरा वाला टाटा के साथ घाटा देता है सर में बेडिया से बोल रहा हूँ आप अपना जियो का काड हमारे नेटवक में कनवर्ट करना चाहेंगे क्या क्यों बेच चिपकल की गांड जब हमारा काम होता है तो फोन उठाने में आदा गंटा लगाओगे सर एक बार हमारा सिम ट्राय तो किजिए हमारा नेटवर्क आपको हर जगा मिलेगा अचा हर जगा मिलेगा जड़ा अपना फोन अपनी पिछवाड़े में डाल देना डेखते नेटवक आता है क्या अगर तेरा टावर खड़ा नहीं हुआ तो रामपूरी से काट डालूँगा सर आप हमारी ओफर तो सुन ले तू मेरी ओफर सुन तीन बोलने से पहले फोन रख वरना है ऐसा पादूँगा ऐसा पादूँगा तेरा कान और गान दोनो भड़ जाएगा लेकिन सर तुझा अइचा कट अपा मारा ला रख रख फोन